हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Indiabulls Real Estate Limited की। कंपनी की बात करें तो स्मॉल कैप कंपनी है, पाँच हज़ार दो सौ तिहत्तर करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। और क्या ये शेयर आपको अच्छे खासे रिटर्न दे सकती है या नहीं दे सकती, क्या यहाँ पर चल रहा है, क्या यहाँ पर खिचड़ी पक रही है कि यहाँ पर ये शेयर आपको 200% तक के रिटर्न दे सकता है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। बट याद रखिए, बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है और सीखने के लिए ही ये वीडियो बनाई जा रही है, ठीक है ना। तो सीखने के एजुकेशनल पर्पज से ये वीडियो है। तो सबसे पहले वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आपसे रिक्वेस्ट है कि I am small cap investor channel को SBIRE कर लेना, बेल आइकन को हिट करिएगा, बेल और जितना हो सके SBIRE करिए। COMMENT करना है कोई COMMENT करिए, कोई क्वेश्चन पूछना है तो थोड़ा बहुत लेट हो सकता है बट जवाब दिए जाएंगे। वीडियोस बनाई जाती है, वीडियोस के थ्रू यहाँ पर सीखने की कोशिश करें, प्लेलिस्ट को गो थ्रू करें, वहाँ पर सीखने की कोशिश करें क्योंकि वहाँ पर कुछ टेक्निकल टर्म्स से रिलेटेड वीडियो बनाई गई है। बाकी अगर किसी को बारीकियाँ सीखनी है, क्यों क्या कैसे किस लिए के जवाब ढूंढने हैं, क्यों भागता है शेयर, क्यों गिरता है शेयर, आ, क्या ऐसा है कि हम वीडियो बनाते हैं तो उसके बाद शेयर भागता हुआ नजर आता है, वो हम आपको बताएंगे। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, कैसे, क्या, किस लिए के जवाब। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market है, ऑनलाइन नोट्स है और एक बार कोर्स कंप्लीट किया तो पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये अभी हम I F L security के साथ नहीं है, ठीक है ना, यहाँ पर मैंने ये कैंसिल करा दिया है तो इस चीज़ को भी इग्नोर करिएगा। तो पच्चीस हज़ार रुपये का कोर्स है और थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है। कोर्स करने के बाद एक साल का एक्सपीरियंस वैसे लीजिएगा जैसा मैंने आपको बताया है, जैसे मैं आपको पढ़ाऊंगा। उसके बाद आप मार्केट में कहीं ना कहीं एक अच्छे ट्रेडर बनते हुए नजर आओगे। बाकी अगर किसी को साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो छोटा या बड़ा है, इन नंबरों को नोट कर सकते हो, साथ में काम कर सकते हो। जैसे भी हमारी बातें होगी हम उस हिसाब से आगे बढ़ सकते हैं। Indiabulls housing finance, Indiabulls Real Estate की हम बात करें तो कंपनी स्मॉल कैप है। स्मॉल कैप में जब भी मैं बात करूं तो याद रखिए हमारे चैनल का नाम भी I am का SMALLCAP INVESTOR है, इसलिए। दूसरा रिस्क है, ठीक है, जहां पर पैसे बनेंगे तो अच्छे बनेंगे, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। बट जब शेयर गिरेगा तो याद रखिए ये शेयर गिर के बिल्कुल नीचे भी आता हुआ दिखाई दे सकता है, तो थोड़ा सा इस चीज को ध्यान में रखना है। कंपनी की बात करें, काफी सारे पीछे पीछे अगर आप जाओगे तो आपको पता चलेगा काफी सारे यहाँ पर फ्रॉड से रिलेटेड भी न्यूज आती रही है, उस चीज को भी यहाँ पर इग्नोर नहीं करना है। काफी लोगों ने, काफी इनके प्रमोटर्स वगैरह ने भी शायद काफी फ्रॉड करते हुए नजर आए हैं और शायद राकेश झुनझुनवाला सर ने भी इस शेयर में इन्वेस्ट किया था कभी, वो भी यहाँ पर लॉस में ही हमेशा रहे हैं।
तो ये सारी चीज़ों को यहाँ पर देखना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी यहाँ पर डेवलपमेंट ऑफ रेजिडेंशियल कमर्शियल और प्रोजेक्ट यहाँ पर बनाती हुई नजर आती है। इनकी वेबसाइट पे जाओगे तो आपको यहाँ पर पता भी चलेगी, मुंबई में है ना, अलग अलग जगह पर ये यहाँ पर इनके प्रोजेक्ट बने बनाए भी है, आगे इनका प्रोसेस में भी है, ठीक है। और बात, मेरे कोई फ्रेंड है उन्होंने मुझे बताया भी है कि ये जो कंपनी है इसे एक, एक ब्लैक रोज करके कोई कंपनी है वो यहाँ पर खरीद रही है, या ब्लैक स्टोन है, मुझे नाम याद नहीं है, बट कोई कंपनी इसे यहाँ पर खरीद रही है, तो शायद वो भी एक पॉजिटिव चेंजेस यहाँ पर हो सकते हैं। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नहीं है। छप्पन रुपए की बुक वैल्यू है, 96 पे शेयर चल रहा है, 102 का हाई लगाया है, दो की फेस वैल्यू है। पी की बात करें 33 का यहाँ पर पी है। अब यहाँ पर देखें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अच्छा नहीं है, तो मैक्सिमम याद रखिए लॉन्ग टर्म के पर्पज से इस शेयर को लेना नहीं है। बट यहाँ पर हम देखें तो कंपनी की सेल्स देखते हैं सबसे पहले। कंपनी की सेल्स आप देखोगे तो यहाँ पर कंपनी की सेल्स लगातार गिरती हुई नजर आ रही है, ठीक है। थोड़ी सी यहाँ पर नेगेटिव चीज ये यहाँ पर दिखाई देती हुई नजर आ रही है। कंपनी के यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखोगे वो भी यहाँ पर नेगेटिव है, as well as net profit भी देखोगे वो भी यहाँ पर कहीं ना कहीं नेगेटिव दिखाई देते हैं। ईयरली परफॉर्मेंस की बात करें तो ईयरली परफॉर्मेंस में भी कुछ खास यहाँ पर कंपनी में दम नहीं है, ठीक है। बट रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स कम होते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। कंपनी के पास बोरोइंग भी साथ साथ कम हो रही है, जो कि एक पॉजिटिव चीज है। इन्वेस्टमेंट की बात करें 174 करोड़ का इन्वेस्टमेंट, और कैश की बात करें कंपनी के पास थोड़ा बहुत कैश भी पड़ा हुआ है। यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें जीरो प्रमोटर्स है, बट पॉजिटिव चीज क्या नजर आती है, देखिए अभी तक जो बताया वो नेगेटिव है, ठीक है। अब मैं पॉजिटिव चीज को गिनाना शुरू कर रहा हूँ। सबसे पहले एफ आईज, एफ आईज जहाँ पर मार्च 2022 में 18% थे, धीरे धीरे बढ़ा के 23% तक अपनी होल्डिंग लेके आए हैं। डी आईज, डी आईज जो यहाँ पर, यहाँ पर निकलते हुए नजर आए थे, अभी इस क्वार्टर में इन्होंने दोबारा हिस्सेदारी बढ़ा ली है। पब्लिक, पब्लिक के पास जहाँ पर शेयर जब ज़्यादा होते हैं तो अच्छी बेकार बात होती है, बट कम होते हैं तो अच्छी बात होती है। तो दो क्वार्टर से आप यहाँ पर देखोगे तो पब्लिक के पास से शेयर जा रहे हैं, और इधर भी आप देखोगे कुछ ग्रुप ने यहाँ पर अच्छी खासी होल्डिंग लेके रख रखी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए दिसंबर में ही कुछ यहाँ पर बिकवाली होती हुई नजर आई है, बट यहाँ पर आप देखोगे तो कुछ बड़े-बड़े फंड्स ने यहाँ पर बाइंग भी करी है। 18 नवंबर दो हज़ार ये इक्कीस की बात चल रही है, ठीक है। मैंने न्यूज़ कहीं देखी थी कि दिसंबर में ही 2-4 दिन पहले यहाँ पर आ, किसी फंड ने यहाँ पर अच्छी खासी बाइंग करते हुए नजर आए हैं। यहाँ पर आप देखोगे आ, हम्म, यहाँ पर बाइंग हुई है किसी के थ्रू, है ना, एक बड़े नाम के थ्रू यहाँ पर बाइंग हुई है। उस चीज को भी यहाँ पर हमें थोड़ा सा देखना है। तो यहाँ पर एफ आईज ने यहाँ पर बाइंग करी है, जो कि मैं बात, बात कर रहा था, ठीक है। और <clears throat> डी आईज ने भी थोड़ा सा हिस्सा बढ़ाया, पब्लिक से हिस्सेदारी कम हुई है। अब चार्ट्स की तरफ चलते हैं, क्योंकि चार्ट यहाँ पर पॉजिटिव दिखाई देता है, इसलिए ही मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है ना। इसलिए इसे ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके ही यहाँ पर देखना है। फंडामेंटल तरीके से मैं बता चुका हूँ, कंपनी में जान नहीं है अभी, ठीक है। कंपनी यहाँ पर स्ट्रगल करती हुई नजर आ रही है, बट कहीं ना कहीं पॉजिटिव चेंजेस होते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि इस कंपनी को कोई ना कोई कंपनी आई थिंक खरीदने के बारे में बात चल रही है। वो फेक भी हो सकता है, वो रियल भी हो सकता है, वो देखना है। टेक्निकल से रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, नंबर को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और कोर्स कर सकते हो। यहाँ पर हम बात करते हैं शेयर की। तो शेयर देखिए एक कंसोलिडेशन फेज में काफी गिरावट के बाद कंसोलिडेशन फेज में चल रहा था, ठीक है। धीरे धीरे करके अलग अलग सेक्टर के स्टॉक्स यहाँ पर भागते हुए नजर आ रहे हैं और यहाँ पर एक अच्छी खासी बाइंग भी होती हुई नजर आ रही है। अब मुझे क्या नजर आता है, मुझे नजर आता है कि यहाँ पर एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के ना आप यहाँ पर काम करने के बारे में सोच सकते हो। क्या सोच सकते हो? बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, इस चीज को याद रखिएगा। यहाँ पर एक छोटा सा स्टॉप लॉस 95 रुपीज का, ठीक है, 95 टू 90, 90 टू 95, मतलब 5-7 रुपए का तो रिस्क लेना ही पड़ेगा, ठीक है। इतना यहाँ पर आप रिस्क लेके ना इसके बारे में सोच सकते हो। जैसे ये शेयर यहाँ से दोबारा चलना शुरू करेगा तो इसमें एक तेजी होती हुई नजर आ सकती है जो 121 रुपए की तरफ पहले लेके जाएगी। दूसरा यहाँ पर इस शेयर को यहाँ पर एक 144 तक लेके जाएगी और शायद आने वाले टाइम में 200 और 300 रुपए तक भी ये शेयर जाता हुआ नजर आ सकता है। क्यों? क्योंकि क्या होता है, कभी-कभी फंडामेंटल अच्छे नहीं होते बट टेक्निकल इतने ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं कि आ, उस आंधी में फंडामेंटल को इग्नोर करके चीज़ें इतनी भागती हुई नजर आती है कि आपके 100, 200, 300% के रिटर्न इजीली बनते हुए नजर आते हैं। और कभी-कभी टेक्निकल पे भी हमें यहाँ पर काम करके देख लेना चाहिए, काम करने के बारे में सोचना चाहिए। तो फंडामेंटल यहाँ पर स्ट्रॉन्ग नहीं है बट टेक्निकल थोड़े से यहाँ पर अच्छे नजर आते हैं। बट स्टिल याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना और छोटा सा स्टॉप लॉस को भूलना मत। क्यों? क्योंकि स्टॉप लॉस आपके लिए एक कवच का काम करता है। मान के चलिए नीचे जाता भी है तो 5-7% चले जाएगा, 5-7% यहाँ पर दूसरी शेयर में यहाँ पर कमा सकते हो। बट याद रखिए शेयर भागा तो 5-7% के हिसाब से आपको रिटर्न भी उसी हिसाब से देता हुआ नजर आ सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा। बाकी कोई भी क्वेरीज हो आप यहाँ पर मुझसे एक बार पूछ सकते हैं। एक लंबे कंसोलिडेशन में ये चीज़ें चल रही है और मुझे लगता है कि अगर ये शेयर 106, 107 को यहाँ पर क्रॉस करता हुआ नजर आया तो, और शायद ये कर भी सकता है, तो ये शेयर यहाँ पर 200 और 300 की तरफ यहाँ पर बढ़ सकता है। स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, मेरे पास ये शेयर नहीं है बट हमने अपने ग्रुप में बता रखा है तो शायद किसी के पास हो सकता है। इस चीज को आपको ध्यान में देना है। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, नंबर को नोट करके कोर्स और साथ में यहाँ पर काम कर सकते हो। Thank you so much, God bless.